आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूं भगवान को राखी समर्पित करते समय आपको क्या बोलना है विशेशुरुप से उन बहनों के लिए जिनके भाई उनसे अच्छा व्यवाहर नहीं करते राखी पर उनको नहीं बुलाते हैं उनकी इज़त और सम्मान नहीं करते हैं इसके अलावा ऐसी बहने जिनके भाई नहीं है तो आप किसी भी इश्टदेव को राखी अर्पित करिए भगवान श्री गणपती को, श्री राम जी को, कृशन जी को या किसी भी धर्म के आप हैं अगर आप के जो भी विधान है उस तरह से आप भगवान को परमात्मा को अपनी राखी अर्पित करिए और आख मंद करके दो मिनिट आप ये शब्द बोलिए कि है परमात्मा आपने मुझे ये मानब जीवन दिया है और इस जीवन में मुझे भाई नहीं दिया ये अगर भाई आपके अच्छे नहीं है तो ये बोल सकते हैं कि आपने मुझे रिष्टा निभाने वाला भाई नहीं दिया तो मेरे भाई को सद बुद्धी दीजिए भले ही मेरा भाई मुझे प्यार ना करे लेकिन मैं अपने भाई को हमेशा प्यार करती रहूंगी और दिल से हमेशा उसको अपना मानती रहूंगी कोई बात नहीं अगर वो रहा से भटक गया है तो उसे श्रमा करिए और अपने भाई के शुबत्व की कामना कीजिए इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको सबसे ज़्यादा भगवान को जब राकिया परपित करेंगे तो उनसे एक रिष्टा जोड़िए उनको ये बूलिए कि अब आप ही मेरे भाई है और जीवन के हर शेत्र में जब ए आप ही मेरे रक्षक हैं तो इस तरह से आप विंति कीजिएगा तो परमातमा हर मौके बार आपके साथ होंगे हर चीज भावना और दिल से जूड़ियूई होते है जब आप मन से पवित्र होते हो और आपके थौट और आपके विच्यार आपके दूद्दगार अच्छे हो सब्सक्राइब